हमारे साथ में Ujjwal Raman singh हैं। Ujjwal Raman singh ने आज कांग्रेस को ज्वाइन किया है और इस बात की चर्चा है कि इलाहाबाद सीट से चुनौती देंगे, अ, समाजवादी पार्टी कांग्रेस के जो इंडिया गठबंधन है उसकी ओर से। उज्जवल भाई, आपसे मेरा पहला सवाल ये है कि आपने कांग्रेस ज्वाइन किया है, एक बड़ी विरासत रही है आप लोगों की समाजवादी पार्टी के साथ में, तो कांग्रेस क्यों ज्वाइन किया? ये कोटे में ये सीट आ गई थी कांग्रेस के खाते में, इसलिए ज्वाइन किया?
निश्चित तौर पर कांग्रेस पार्टी ज्वाइन किया है, कांग्रेस पार्टी की विचारधारा को मजबूत करने का काम करेंगे और दोनों राष्ट्रीय नेतृत्व का ये फैसला है, तो इस फैसले की परिणति आज है। तो निश्चित तौर पर इंडिया अलायंस को प्रयागराज की सीट जितवाने के लिए कोई कोर कसर छोड़ने का काम नहीं करेंगे।
तो ये आपको कन्वे कर दिया गया है कि आप वहां से उम्मीदवार होंगे। आप ये बात खुल के बता सकते हैं, चूंकि ये बात तो, अ, आम चर्चा का विषय है। आप अगर आज छुपाएंगे तो कल जाहिर होगी, तो मुझे लगता है कि आपको जो सच है बताना चाहिए।
कांग्रेस पार्टी का शीर्ष नेतृत्व इस चीज़ का फैसला करेगा और जब तक वो फैसला न कर दे तो ये कहना मेरी तरफ से उचित नहीं होगा।
तो अभी तक तय नहीं हुआ है कि इलाहाबाद से कौन लड़ेगा?
ये फैसला उनके हाथ में है, ये मेरी जानकारी में नहीं है।
ये तो अभी तक नहीं तय हुआ है। तो बड़ी हैरानी की बात है, आपने पार्टी भी ज्वाइन कर ली और आपकी जानकारी में नहीं है।
देखिए, पार्टी विचारधारा को मजबूत करने के लिए और जो बीजेपी की नीति और कार्यक्रम उसके विरोध में पार्टी को ज्वाइन किया है।
मुझे एक बात ये बता दीजिएगा, आपके पिताजी रेवती रमण सिंह मुलायम सिंह यादव के बहुत ही अभिन्न सहयोगी रहे हैं, क्या वो भी इधर आ रहे हैं या वो समाजवादी पार्टी में ही रहेंगे?
निश्चित तौर से नेताजी के साथ उनकी घनिष्ठता रही और आजीवन जब तक वो रहे तब तक रही और ये फैसला उनको करना है। तो ये सवाल मुझे लगता है कि अगर आप उनसे करें तो बेहतर होगा।
ठीक है, एक आखिरी सवाल आपसे मेरा कि आप ये बताइए कि आज की जो स्थितियां हैं, इलाहाबाद की सीट कितनी मुफीद है जीतने के पर्पज से? आज की जो सिचुएशन है, वहां से जो सिटिंग सांसद रीता बहुगुणा जोशी, उनको भी आप अच्छे से जानते हैं, कितनी मुफीद है ये आपके लिए जीतने के पर्पज से?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को फैसला करना है, पहले वो अपना कैंडिडेट उतारे, उसके बाद इस चीज़ को हम लोग तय करेंगे। लेकिन निश्चित तौर पर मेरा मानना है कि प्रयागराज सीट को इंडिया गठबंधन जीत सकता है, कांग्रेस पार्टी के उस पर जीता जा सकता है और समाजवादी पार्टी के सहयोग से जीता जा सकता है। और ऐसा पहले भी हम लोगों ने इस सीट को जीता है, पहले भी वो समाजवादी सीट रही है। जनेश्वर मिश्रा जी वहाँ से रहे, फिर सरोज दुबे जी रही, फिर बाबूजी वहाँ से दो बार चुनाव जीत जो है, दो बार चुनाव जीत कर गए 2004-2009 में। तो निश्चित तौर पर वहाँ पर इंडिया अलायंस का मतदाता हैं, उनके साथ अगर और जो जन आक्रोश है और जो जन समर्थन मुझे मिल रहा है, निश्चित तौर पर इस सीट जीतने लायक है। और ये सीट मेरा मानना है कि 100% हम लोग जीत कर जो है।
अखिलेश यादव का आशीर्वाद लेकर के आए हैं आप यहाँ कांग्रेस की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में?
अखिलेश यादव जी का हमेशा मुझ पर आशीर्वाद रहा है, हमेशा उन्होंने जब कभी भी जरूरत पड़ी है हर मौके पर उन्होंने दिया है।
और मुझे लगता है कि भविष्य में भी उनका आशीर्वाद मुझे मिलता रहेगा।
आगे रहेंगे कांग्रेस पार्टी साथ में या फिर सपा में चले जाएंगे आप? आप बहुत भावुक हैं उनको लेकर के, अखिलेश जी को लेकर और, और मुलायम सिंह यादव के परिवार को लेकर।
निश्चित तौर पर हमारे संबंध उस परिवार के साथ गहरे हैं और निश्चित तौर से अखिलेश जी के साथ हमारे मधुर संबंध हैं, लेकिन विचारधारा की लड़ाई आज है। इस विचारधारा की लड़ाई में हम कांग्रेस पार्टी को पूरी तरह से हमारा आज हमने ज्वाइन भी किया है और इस विचारधारा, मेरा मानना है कि देश को अगर कोई बचा सकता है तो यही विचारधारा बचा सकती है, चाहे आज़ादी के पहले की रही हो चाहे आज़ादी के बाद की रही हो। जो वर्तमान में जो विचारधारा चल रही है, कहीं ना कहीं देश में एक विघटनकारी नीति और जो कार्यक्रम जो चलाए जा रहे हैं, मुझे लग रहा है कि जो हमारे जो गंगा जमुनी के तहजीब थी उसको ख़त्म किया जा रहा है। तो इसी कार्यक्रम को, नीति के विरोध में, इसी विचारधारा के लिए हमने कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन किया है और आने वाले दिनों में भी हम इसको मजबूत करते रहेंगे।
आपने कांग्रेस ज्वाइन किया है। चलो भाई, अंतिम सवाल है, आपको कहीं जाना भी इसलिए, वरना सवाल और भी कई थे कि एक बेसिक फर्क क्या समझ में आया? आप सपा में भी रहे और कांग्रेस में आ रहे, दोनों में बेसिक फर्क क्या समझ में आ रहा है? समाजवादी पार्टी और कांग्रेस, तजुर्बा क्या कहता है आपका?
कांग्रेस में तो आज ज्वाइन किया है मैंने, और वह, वहाँ तो लंबा समय हमने बिताया।
क्या तो वहां पर ऐसा क्या नहीं था जो यहाँ गए आप?
तो कांग्रेस तो विचारधारा, देश में जो विचारधारा आने वाले दिनों में जो बीजेपी को जो टक्कर दे सकती है, जो बीजेपी को हरा सकती है, जो बीजेपी को हरा सकती है देश के स्तर पर, और निश्चित तौर पर इंडिया अलायंस जो है उत्तर प्रदेश में बेहतर नतीजे जो है करेगा।
सपा नहीं दे सकती है,
2019 से जब आप इसका जो है वो फर्क देखेंगे तो इंडिया अलायंस की जो आज आपको नहीं लग रहा है, बेहतर सीटें जीत कर जाएगा।
दिल्ली पहुंचेंगे आप संसद में।
ये तो प्रयागराज की महान जनता इसका फैसला करेगी।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। Ujjwal Raman singh हमारे साथ हैं और ये बताते हुए कि क्या तैयारियां हैं और किस तरह से जो इलाहाबाद की सीट है उसको लेकर के इंडिया गठबंधन एकजुट है। कैमरामैन हरिओम मिश्रा के साथ अभिषेक उपाध्याय, ABP news, लखनऊ।